गैस अगर आपके laptop में group policy editor को options हो नहीं हो रहा है तो इस वीडियो में मुझे सीखने वाले कि कैसे आपके इस problem को fix करेंगे जिससे आपके भी laptop में group policy editor को options हो दें तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने भी तब मैं चानल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज चानल को subscribe करने के लिए तो guys group policy editor को सुख करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे search करना है cmd So guys जैसे आप लोग यहाँ पे cmd search करेंगे cmd search करने के बाद आप इसके उपर right click करने के बाद आपको यहाँ पर run as administrator के उपर click कर देना एं तो guys जैसे आप यहाँ पे click करेंगे उसके बाद आप से permission मागेगा तो आपको यहाँ पे yes कर देना है copy करने के बाद आपको यहां पर आना, इसको paste कर देना है, तो guys, जैसे आप लोगे यहां पर paste करेंगे, उसके बाद आपको यहां पर कुछ सेकंड तक वेट करना है, आपको यहां पर तब तक वेट करना है, जब तक यह आपका पूरा 100% successfully complete नहीं हो जाते हैं, तो जैसे आप लोग यहां पे देख सकते हैं, जैसे आप लोग यहां पे पुर सेगन तक वेट करेंगे, उसके बाद यहां पे आप यह सक्सेफ़ली कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आप यहां पे इसको क्लोज कर देना है, जैसे आपका सक्सेफ़ली कंप्लीट हो जाता तो अब यहां से इसको open कर लेते, open करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं, group policy editor आप यहां पर आ चुका है, तो guys इस तरह से आप लो बहुत इजी तरीके से अपने laptop में group policy editor के option को ला सकते हैं, तो guys अगर आपको वीडियो अच्छी लेगों आपको लाइक करें चाला को सब्सक्राइब करें, thank you for watching.